हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम सीखेंगे कि किस तरह से आप अपने ग्रेजुएशन यानि बीए, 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 बीकॉम, एमकॉम किसी का भी रिजेल्ड डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवद इन्वर्शिटी का किस तरह से आप चेक कर सकते हैं तो उसके लिए आपको वीडियो में आगे बने रहना है और इसके लिए आपको अपना Chrome Browser ओपन कर लेना है जैसे आप अपना Chrome Browser ओपन करते हैं उसके सर्च बार में आप टाइप करेंगे R M L U R M L U लिग करके दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे सर्च कर देना है जैसे आप इसको सर्च करते हैं तो कुछ इस तरह से आपके सामने एक पेज़ खुल करके आता है इस पेज में आपको स्क्रॉल करके नीचे चले आना है नीचे आने के बाद सबसे ऊपर में एक वे आपको देखते जाएंगे यहाँ पर तब तक नीचे आना जब तक कि आपको स्टूडेंट कॉर्णर का उप्शन नहीं मिल जा रहा है तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट कॉर्णर का मुझे ऑप्शन मिल गया है अब इसमें आपको सर्च यानि धूनना है रिजल् मिल जाएगा दोस्तो को तो कि क्लिक कर देनाया रिजन्ट एंड मार्क शीट पर कुलिक कर देता है जासह घ्थ करना चषिक अब कर दोस्तों आपका नया नया दोस्तों रिजल्ट आया हुआ होता हो आपको नीचे मिल तो आपको स्क्रॉल करके सबसे नीचे चले आना है और देखना कि कौन कौन से रिजल्ट आपका आया हुआ है तो प्रेजन टाइम में दोस्तों आपका बेशी सेकेंड डियर का रिजल्ट आया हुआ है तो आपको जिस भी between ili य सी या फिर िएर का रिजल आया है जिसका भी आपको करना से इसे करुंग करना चलिए अंपको चेक करके बताते हैं कंब यानिיתי शीद्विस क्लिक रते हैं तो मैं ब्युक्त पार टू पर सिंप्ली क्लिक करते हैं तो आपके यूपी में जितने भी सारे कॉलेज हैं डाक्टर रमनोय या आवद से उनकी सारी कॉलेजों की लिस्ट खुल करके आपके सामने आज आएगी अब यहां पर आपको अपना वाला कॉलेज सर्च करना यानि आपका जो कॉलेज ह तो अगर आपके पास दोस्तों अपने कॉलेज का कोड है जो आपके कॉलेज का कोड है तो आपको खोजने में बहुत ही आसानी होगी और अगर नहीं है तो आप यहां से इस तरह से पढ़ पढ़के पढ़के दोस्तों सिंप्ली आपको अपने कॉलेज को खोज लेना है और का जैस्ट बगल में आपको एकदम से नाम भी दिखा देगा जो आपके कॉलेज का नेम होगा यहां पर आप देख सकते हैं अब उसके साइड में आप इस तरह से स्क्रॉल करेंगे जैसे आपको यहां पर रोल नंबर टाइप कर देना है चलिए हम आपको अपना रोल नंबर कर लेते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं कि रिजल्ट कैसे आपको देख सकते हैं तो मैं दोस्तों यहां पे अपना रोल नंबर टाइप कर लिया हूं जैसे आप अपना रोल नंबर टाइप कर लेंगे सो रिजल्ट का एक आप्शन नीचे आपको मिला सिंपली आप इनवर्सिटी का result चेक कर सकते हैं इसी तरह की वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जोगें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जाहिंद